परवाणु से शिमला तक फोर लेन कार्य चल रहा है, ऐसे में वहाँ पर भूस्खलन का खतरा लगातार बना हुआ था। वीरवार दोपहर बाद बारिश के चलते पहाड़ों से शुक्रवार को भूस्खलन होने का सिलसिला शुरू हो गया। इसी के चलते सोलन से शिमला की ओर जाते हुए मनसार में भी दोपहर बाद मलबा आने से एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। गनीमत रही कि जिस समय पहाड़ी से भूस्खलन हुआ, उस समय सड़क से कोई भी वाहन नहीं गुजर रहा था। भूस्खलन के कारण हाल ही में एक स्थानीय व्यक्ति इसकी चपेट में आया था। वहीं एक फोरलेन निर्माता कंपनी में तैनात व्यक्ति की भी जान जा चुकी है। जनप्रतिनिधि जिला परिषद बैठक में भी फोरलेन निर्माता कंपनी द्वारा बिना बैरिकेड खुदाई करने का मामला प्रशासन के सामने ला चुका है, लेकिन हादसों से भी फोरलेन निर्माता कंपनी सबक नहीं ले रही। एनएच पर फोरलेन निर्माता कंपनी द्वारा की जा रही खुदाई को लेकर भी कई बार बैठक में अवगत करवाया जा चुका है। आज शुक्रवार दोपहर बाद हुए भूस्खलन से एनएच में कंडाघाट के मनसार में वाहनों की आवाजाही एक तरफा कर दी गई, ताकि यदि भूस्खलन होता है तो वाहनों की आवाजाही दो कतारों में न रहे। वहीं पुलिस जवान भी मौके पर मौजूद रहे, जो ट्रैफिक को सुचारू रूप से चलाने के लिए काम कर रहे थे।